हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम हमारे fundamental right, right to freedom के Article 19 को कंप्लीट करेंगे। यह Article 19 वीडियो का पार्ट 2 वीडियो है। Article 19 हमारे देश के नागरिकों को 6 Fundamental Rights देता है। Freedom of speech and expression, freedom of assembly, freedom of association, freedom of movement, freedom of residence और freedom of profession. Article 19 part 1 video में हमने freedom of speech and expression को कंप्लीट कर लिया था। अब देखते हैं फ्रीडम ऑफ असेंबली और इसकी शुरुआत करेंगे असेंबली से। हमें समझना होगा असेंबली आखिर होती क्या है। जब कुछ लोग इकट्ठा होते हैं किसी कॉमन पर्पस के लिए तो उसे असेंबली कहा जाता है। जैसा कि आप देखते हैं कि लोग रिलीजियस पर्पस के लिए मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा या चर्च में प्रेयर्स के लिए इकट्ठा होते हैं। ये असेंबली का एक एग्जाम्पल है। इसी तरह नेताजी की रैली में हज़ारों लोग इकट्ठा होते हैं उनका भाषण सुनने के लिए या उनको देखने के लिए, तो ये एक कॉमन पर्पस के लिए इकट्ठा होना हुआ, तो ये भी एक असेंबली है। यानी अगर बहुत सारे लोग एक जगह पर मिलते हैं किसी भी पर्पस के लिए तो उसे असेंबली कहा जाता है। और हमारा Constitution हमें राइट देता है कि हम पब्लिक प्लेस पर असेंबल हो सकते हैं, पब्लिक मीटिंग्स के लिए, धरने या डेमोन्स्ट्रेशंस के लिए, या फिर किसी जुलूस के लिए यानी प्रोसेशन के लिए। बस कंडीशन ये है कि ये असेंबली शांतिपूर्ण हो और बिना किसी हथियार के। असेंबली में किसी के पास कोई हथियार नहीं होना चाहिए और इस असेंबली में या इस असेंबली के कारण किसी भी तरह का कोई भी वॉयलेंस या दंगा नहीं होना चाहिए। और एक कंडीशन ये भी है कि आप किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी पर असेंबल नहीं हो सकते हैं, आप किसी के घर की छत पर नहीं असेंबल हो सकते हैं। तो फिर आप कहाँ असेंबल हो सकते हैं? आप असेंबल हो सकते हैं किसी पब्लिक प्लेस पर, जैसे कि कोई सरकारी ग्राउंड हो, पार्क हो, वहाँ पर आप असेंबल हो सकते हैं। हमारा Constitution हमें फ्रीडम ऑफ असेंबली का कोई एब्सोल्यूट राइट नहीं देता है। यहाँ पर कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। पहला एक्सेप्शन ये है कि अगर स्टेट को लगता है कि इकट्ठा हुए लोगों की वजह से देश की सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी पर खतरा हो सकता है, या फिर इनके इकट्ठा होने की वजह से पब्लिक ऑर्डर बिगड़ रहा है। मान लीजिए आप किसी रोड पर असेंबल हो गए जिसकी वजह से लोगों के आने जाने में प्रॉब्लम हो रही है, तो ये तो अलाउड नहीं है। तो इन दोनों ग्राउंड्स पर स्टेट अगर चाहे तो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस लगा सकता है। तो ये था फ्रीडम ऑफ असेंबली। अब देखते हैं Article 19 का तीसरा Right, Freedom of एसोसिएशन। देखो, ये तो ह्यूमन टेंडेंसी है कि हम लोग उन लोगों से बात करते हैं जिनके थॉट प्रोसेस हमारे जैसा है, यानी हम अपने जैसी विचारधारा रखने वाले लोगों के साथ मिलते हैं, उठते बैठते हैं। और इस तरह के अगर बहुत सारे लोग एक साथ आ जाएं तो हम लोग सोचते हैं कि चलो एक एसोसिएशन बना ली जाए, या फिर अगर कोई इस तरह की एसोसिएशन है तो हम उससे जाकर जुड़ना पसंद करते हैं।
और हमारा Constitution सभी सिटीजन्स को अलाउ करता है कि वो एक नई एसोसिएशन, यूनियन या फिर कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ बना सकते हैं। एसोसिएशन या संगठन कोई भी हो सकता है, ये कोई पॉलिटिकल पार्टी हो सकती है, कंपनी हो सकती है, या फिर societies, clubs, organisation, trade unions भी बना सकते हैं, या फिर एग्जिस्टिंग है तो हम उसे ज्वाइन भी कर सकते हैं। और मान लीजिए अगर आप कोई ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन नहीं करना चाहते हैं तो कोई आपके साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकता है। मतलब आपको ज़बरदस्ती कोई ऑर्गेनाइजेशन ज्वाइन करा दे ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हमारा Constitution हमें नेगेटिव राइट भी देता है, राइट। तो आप नहीं ज्वाइन करना चाहते हो तो मत कीजिए। और बाकी राइट्स की तरह यहाँ पर भी स्टेट जो है वो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन इम्पोज करता है। अगर स्टेट को लगता है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन या यूनियन भारत की इंटीग्रिटी और सोवरेनिटी के लिए खतरा है या फिर पब्लिक ऑर्डर या मॉरलिटी के लिए इश्यूज क्रिएट हो रहे हैं, तो उन केसेस में स्टेट जो है वो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगा सकता है। इसके अलावा ये बात भी ध्यान देने वाली है कि आप एसोसिएशंस बना सकते हैं, ये आपका फंडामेंटल राइट है, बट सरकार उसे मान्यता देगी ये ज़रूरी नहीं है, ये कोई ऑब्लिगेशन नहीं है सरकार के लिए, ठीक है। ना ही ये आपका फंडामेंटल राइट है कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन को सरकार मान्यता दे। तो ये था फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन। अब देखते हैं Article 19 का नेक्स्ट आर्टिकल जो है फ्रीडम ऑफ मूवमेंट। हमारा Constitution हमें आज़ादी देता है कि हम विद इन इंडिया कहीं पर भी किसी भी स्टेट या यूनियन टेरिटरी में हम आ जा सकते हैं, फ्रीली मूव कर सकते हैं। बट अगर बात करें मूवमेंट की, तो मूवमेंट बेसिकली दो तरह का हो सकता है, मूवमेंट विद इन द कंट्री या फिर moving out of the country and coming back, यानी फॉरेन ट्रेवल। Article 19 हमें देश के अंदर फ्रीली मूव करने की आज़ादी देता है। और ये जो फॉरेन ट्रेवल की जो बात कर रहे हैं ये Article 21 का पार्ट है। अभी के लिए हम लोग Article 19 पर ही फोकस करेंगे। बट आप सोच के देखो कि जब एक जगह से दूसरी जगह आप जाते हो तो आपको वहाँ पर टेम्प्रेरी पर्पज़ के लिए कभी-कभी रुकना भी पड़ सकता है। इसी तरह जगह-जगह आप कुछ-कुछ दिन रुकते हो, होटल में रुकते हो या फिर रेंट पर रुकते हो। और फिर ये भी पॉसिबल है कि एक दिन आपको कोई जगह इतनी ज़्यादा अच्छी लगने लगे कि आप डिसाइड कर लो कि आप वहीं पर परमानेंटली रहोगे। टेम्परेरी स्टे को कहते हैं किसी जगह पर रिजाइड करना, और कहीं पर परमानेंटली बस जाने को कहते हैं सेटल हो जाना। हमारा Constitution हमें फ्रीडम ऑफ रेजिडेंस में ये दोनों फ्रीडम्स देता है। तो हमने देखा कि फ्रीडम ऑफ मूवमेंट और फ्रीडम ऑफ रेजिडेंस क्या होता है। बट इन दोनों फ्रीडम से रिलेटेड स्टेट अगर चाहे तो कुछ ग्राउंड्स पर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन लगा सकता है। वो ग्राउंड्स क्या है? वो ग्राउंड्स हैं इंटरेस्ट ऑफ जनरल पब्लिक, यानी अगर आपके मूवमेंट या फिर किसी जगह पर जाकर रहने से वहाँ के लोगों को किसी तरह का इनकन्वीनियंस होता है और स्टेट इस बात को मानता है, तो आपके मूवमेंट या फिर फ्रीडम ऑफ रेजिडेंस को रेस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। और हम आगे देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने किस तरह के रेस्ट्रिक्शंस ऑलरेडी लगाए भी हुए हैं। नेक्स्ट एक्सेप्शन है शेड्यूल्ड ट्राइब के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने से रिलेटेड। कहने का मतलब कि शेड्यूल्ड ट्राइब के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए भी लोगों के मूवमेंट या फिर फ्रीडम ऑफ रेजिडेंस को रेस्ट्रिक्ट किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल, ट्राइबल एरियाज में जाना रेस्ट्रिक्टेड है। अब देखते हैं कि इन रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन से रिलेटेड कोर्ट्स ने क्या-क्या आदेश पास किए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने प्रोस्टिट्यूट्स के मूवमेंट से रिलेटेड कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगाए हुए हैं। इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट ने तो प्रोस्टिट्यूट्स और जो नामचीन बदमाश होते हैं उनके प्लेस ऑफ रेजिडेंस से रिलेटेड भी कुछ नियम बनाए हुए हैं। इसके अलावा बॉम्बे हाई कोर्ट ने एड्स के पेशेंट के मूवमेंट से रिलेटेड भी कुछ रेस्ट्रिक्शन लगाए हुए हैं। इसका मतलब अगर कोई एड्स का पेशेंट है तो उसको बॉम्बे हाई कोर्ट के द्वारा जारी की गई गाइडलाइंस को मानना होगा। तो इस तरह हमने फ्रीडम ऑफ मूवमेंट और फ्रीडम ऑफ रेजिडेंस दोनों को कवर कर लिया है। अब देखते हैं Article 19 का लास्ट पॉइंट, जो है फ्रीडम ऑफ प्रोफेशन। देखो, हर एक इंसान अपनी रोजी रोटी के लिए कोई ना कोई प्रोफेशन तो चूज़ करता है। कोई बिजनेस करता है, कोई कॉल सेंटर में जॉब करता है, कोई आर्किटेक्ट बन जाता है, तो कोई डॉक्टर बन जाता है। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन सिटीजन्स को फ्रीडम ऑफ प्रोफेशन देता है, यानी सिटीजन्स खुद चूज़ कर सकते हैं कि वो कौन सा प्रोफेशन या फिर बिजनेस करना चाहते हैं। स्टेट उन पर किसी भी तरह का प्रोफेशन इम्पोज नहीं कर सकता। स्टेट नहीं बोल सकता कि तुम्हें आर्मी में भर्ती होना ही होना है। स्टेट ये भी नहीं बोल सकता कि तुम्हें इस रोड के कंस्ट्रक्शन में काम करना ही होगा। तो ये आपकी मर्ज़ी है, ये आपका डिसीजन है, आपकी चॉइस है कि आप कौन सा प्रोफेशन चूज़ करना चाहते हो। बट ऑब्वियस सी बात है कि फ्रीडम ऑफ प्रोफेशन आपको विमेन ट्रैफिकिंग या सेक्स रैकेट चलाने जैसे इमोरल ऑक्यूपेशन की इजाज़त नहीं देता है, और ना ही आपको ऐसे ऑक्यूपेशन करने की इजाज़त है जो कि डेंजरस है या फिर हार्मफुल या हैजार्डस, एक्सप्लोजिव जैसी चीज़ें आप नहीं बना सकते हो। मतलब आपने बम बनाने की फैक्ट्री खोल ली तो ये अलाउड नहीं है। इसके अलावा स्टेट अगर चाहे तो कुछ ग्राउंड्स पर रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस लगा सकता है। जैसे कि स्टेट अगर चाहे तो किसी प्रोफेशन, बिजनेस या फिर ट्रेड के लिए एक मिनिमम प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन निर्धारित कर सकता है। फॉर एग्जांपल, आप मेडिकल प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आपको एमबीबीएस की डिग्री तो कम से कम होनी ही चाहिए। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप सुबह उठे और सफ़ेद कोट डालकर अपना क्लिनिक खोल लिए। इसके अलावा सरकार को ये भी अधिकार है कि अगर सरकार चाहे तो किसी भी ट्रेड, बिजनेस या फिर सर्विस को सरकार खुद चला सकती है, और इसमें सरकार चाहे तो सिटीजन्स को इन्वॉल्व करे और चाहे तो ना करे। ये सरकार की मर्ज़ी पर डिपेंड करता है और इसके लिए सरकार को किसी को जस्टिफिकेशन देने की भी ज़रूरत नहीं है। इसी के साथ हमने Article 19 के सभी छः के छः डेमोक्रेटिक फ्रीडम्स को कवर कर लिया है। बट आपको पता होना चाहिए कि 1978 से पहले Article 19 में छः नहीं बल्कि सात डेमोक्रेटिक फ्रीडम्स हुआ करते थे, और ये सेवेंथ डेमोक्रेटिक फ्रीडम था राइट टू प्रॉपर्टी, जिसे फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट ऑफ 1978 में हटा दिया गया था। तो बेसिकली हुआ क्या कि फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ने राइट टू प्रॉपर्टी को Article 19 से हटा दिया और पहुंचा दिया आर्टिकल 300 ए में। इसका मतलब अब राइट टू प्रॉपर्टी एक फंडामेंटल राइट तो नहीं है, बट क्योंकि अभी भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशनल राइट अभी भी है, और इसे हम आर्टिकल 300 ए में देखेंगे।
तो ये था Article 19। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे Article 20। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.